फ़र्क यही है कि अब की बार टोयोटा ने पहले लॉन्च कर दिया और मारुति बाद में लॉन्च करेगा। Back to the channel guys, नई वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं Suzuki Hyryder Toyota Vitara के बारे में। कंफ्यूज हो गए होगे आप कि ये भाई बोल क्या रहे हो। तो हाँ, आज मैं मतलब जो भी मतलब मारुति ने क्या गेम खेला है और टोयोटा के साथ मिलके, इसके बारे में आपको कुछ अपडेट करना चाहता हूँ। मेरे बहुत सारे भाई जो अपडेट रहते हैं उनको ये मालूम भी होगा, पर मैं अपने सब्सक्राइबरों के लिए इंफॉर्मेटिव कंटेंट लाना मेरा काम है, तो आज मैं दोबारा वो कंटेंट आपके सामने लेके आ चुका हूँ। दोनों एक गाड़ी के अंदर से दो दो गाड़ियां बन गई और ब्रेजा को इन्होंने कर दिया अलग, उसी के बारे में बात करने वाला हूँ। इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है, प्लीज पूरा वीडियो अंत तक देखिएगा और पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, इंफॉर्मेटिव लगे तो शेयर भी कर दीजिएगा और अगर लाइक कर देंगे तो बहुत सोने पे सुहागा हो जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही पहचाना, जो कि टोयोटा में हाई राइडर नाम की गाड़ी लॉन्च हुई है। हर बंदा देख के हैरान हुआ होगा कि यार जो भी हाई राइडर होगी वो ब्रेजा जैसी होगी, पर हुआ ये कि ब्रेजा पहले लॉन्च हो गई और उसके बाद अगले ही दिन एक तारीख को हाई राइडर लॉन्च हुई। दोनों गाड़ियां बिल्कुल अलग दिखी, बिल्कुल अलग सेगमेंट हो गया। हर बंदा चकमा खा गया कि ये यार आज टोयोटा और मारुति ने किया क्या, क्या इनका कोलैबोरेशन टूट गया है या अब ये साथ में गाड़ियां नहीं बनाने वाले, या ये बस पल दो पल बात की थी और अब ये दोनों जुदा हो चुके हैं। ऐसा नहीं है दोस्तों, टोयोटा ने जो करार सुजुकी के साथ साइन किया है वो काफी ज्यादा लंबे समय तक चलने वाला है, जिसके अंदर मारुति जो है इंजन से लेके अपनी टेक्नोलॉजी में, सीएनजी में, सीएनजी तो वैसे टोयोटा यूज नहीं करेगा, मदद करने वाला है टोयोटा की, और टोयोटा के पास जो हाइब्रिड टेक्नोलॉजी है वो मदद करने वाला है मारुति की। तो ये करार मारुति और सुजुकी का हुआ करता था। तो अब आ जाते हैं मुद्दे पे। मुद्दा एक है, गाड़ी एक थी जिसका नाम था विटारा ब्रेजा, जो कि इंडियन मार्केट में लगभग 2009 से बेच रही थी कंपनी। सडनली हुआ ये, दो साल से अटकलें लग रही थी कि हाँ भाई हाँ अब चेंज करना है, चेंज करना है, ब्रेजा का फेसलिफ्ट लाना है, न्यू जनरेशन लानी है। फिर 2020 में एक फेसलिफ्ट ले आए, उसके अंदर भी जो है गाड़ी को उतना प्रीमियम नहीं बना पाए या वो सब चीजें नहीं कर पाए जो करनी थी। फिर दो फिर कोरोना आ गया। कोरोना की वजह से दिक्कत ये हुई कि यार अब कैसे करें, कैसे करें, कैसे ना करें, मार्केट बिल्कुल डगमगा गई थी। अब 2022 में जब कोरोना के हाल ठीक हुए हैं तो कंपनी ने अपना स्टेप लिया है। पहला स्टेप ये है कि विटारा और ब्रेजा को कर दिया है सेपरेट। अब जो है विटारा का ब्रेजा से कोई लेना देना नहीं है, कंपनी की बैजिंग भी चेंज हो चुकी है और अब सिर्फ ये गाड़ी आपको ब्रेजा के नाम से मार्केट में मिलने वाली है। अब विटारा का इससे कोई लेना देना नहीं है। गाड़ी नो डाउट अच्छी कर दी है फीचर्स वाइज, शायद क्वालिटी ऑफ़ मटेरियल भी बहुत अच्छा हो गया हो। देखो, मैं अभी मेरे पास शोरूम से इनविटेशन आते हैं, मारुति का भी आया था और टोयोटा का भी, पर अभी मैं जाना इतना फिसेबल नहीं समझता हूँ। बट धीरे धीरे जैसे मेरे जो सब्सक्राइबर्स हैं डिमांड करेंगे तो मैं धीरे धीरे शोरूमों में जाके वीडियो बनाना शुरू करूँगा। बट टोयोटा का गैलेक्सी टोयोटा और एमजीएफ टोयोटा दोनों जगह से मेरे पास इनविटेशन आया था कि भाई हम गाड़ी अपनी अनवील कर रहे हैं। आप मतलब एज अ कस्टमर या एज अ पता नहीं क्या किस वजह से मेरे पास आया, बट मेरे पास मैसेज आया था। एक सब फोर मीटर के अंदर है, एक फोर एक फोर मीटर से अबव है, four thousand three hundred M M लगभग उसकी लेंथ है, जो कि कम्पीट करने वाली है किया सेल्टोस, क्रेटा, इस टाइप की गाड़ियों से जो है उसका कंपटीशन होने वाला है। तो अब पहले हाई राइडर की बात कर लेते हैं। एक्चुअली हाई राइडर क्या है? हाई राइडर रीबैजिंग अभी भी हुई है, लेकिन मे बी शायद किसी को पता चला हो या ना पता चला हो, इसी अपनी इंफॉर्मेशन के माध्यम से मैं आपको बताना चाहता हूँ। जो कि सुजुकी की इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे विटारा थी, उसको रीबैज किया गया है। उसके अंदर लिटिल बिट ट्वीक वगैरह किए गए हैं, कॉस्मेटिक चेंजेस किए गए हैं थोड़े बहुत, और उसको उतार दिया गया है टोयोटा हाई राइडर के नाम से। समझे? ये है मेन मुद्दा, वरना तो हर बंदा ब्रेजा को और उसको देख के कह रहा है कि यार सेपरेट हो गई है दोनों। नहीं, ब्रेजा का अब उससे कोई लेना देना नहीं है। ब्रेजा एक सुजुकी का प्रोडक्ट है, वो बिल्कुल सेपरेट हो चुका है। अब जो रीबैजिंग की गई है वो रीबैजिंग हुई है विटारा की इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे। विटारा जो सुजुकी बेचती थी उसको रीबैज करके टोयोटा लेके आई है हाई राइडर के नाम से, जिसको सुजुकी भी लगभग एक महीने के अंदर अंदर, और दोनों ही गाड़ियाँ आपको फेस्टिव सीजन के टाइम पे रेडीली अवेलेबल हो जाएँगी दिवाली तक, ये मेरा प्रॉमिस है। कुछ ऐसे सोर्स हैं जिनसे पता चला है अगले दो से तीन महीने, मतलब वही अक्टूबर के आसपास, नवंबर में दिवाली है, तो ये जो गाड़ी है रेडीली अवेलेबल हो जाएँगी। सुजुकी लेके आएगी विटारा और टोयोटा ले चुके आ, आ चुके हैं हाई राइडर। दोनों में थोड़ा बहुत कॉस्मेटिक चेंज होगा, ये श्योर है, बट ये आपको दिवाली के आसपास आसानी से मिलनी शुरू हो जाएँगी। अब कंपनी के अंदर देखो, जो विटारा कंपनी लेके आएगी, जो सुजुकी लेके आने वाली है, उसके अंदर नो डाउट 1.5 लीटर का होगा इंजन, ये कंफर्म्ड है, जो कि खुद का उनका अपना ही बनाया हुआ सुजुकी का इंजन है। बट जो हाई राइडर है उसके अंदर ये बात कंफर्म हो चुकी है कि उसके अंदर दो इंजन ऑप्शन आ रहे हैं। एक एक लीटर का जो टीकेएम का इंजन है, मतलब टोयोटा किर्लोस्कर मोटर का खुद का डिराइव किया हुआ इंजन है, वो आने वाला है उसके अंदर। एक लीटर का टर्बोजेट इंजन होगा, six speed automatic, six speed manual के साथ, बट उसके अंदर ऑल व्हील ड्राइव का ऑप्शन नहीं होगा। बीएचपी भी कम कर दिए गए हैं और फुली हाइब्रिड भी है वो इंजन मतलब आप उसको कम्प्लीटली ईवी भी ड्राइव कर सकते हैं। माइलेज उसकी टोयोटा लगभग अभी 28 से 30 की क्लेम कर रहा है और वो नो डाउट हो भी सकती है, क्योंकि हाइब्रिड उसका पोटेंशियली एक्टिव है, ऐसे नहीं है कि डॉर्मेट टाइप का हाइब्रिड है, ऐसा नहीं है, पोटेंशियली एक्टिव हाइब्रिड है। तो आपको इक्वली जो है रीजनरेशन में भी मदद करेगा, खुद से सेल्फ चार्ज होगा और आपको अच्छी माइलेज देगा। दूसरा इंजन जो हाई राइडर में आ रहा है वो है 1.5 लीटर का, जो मारुति डिराइव्ड या मारुति सोर्स्ड इंजन है, जिसके अंदर आपको वही पाँच स्पीड या छह स्पीड का जो है ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों गियर बॉक्स मिलेंगे। उसमें पाँच का ऑप्शन है नहीं शायद। अब आपको छह गियर छह गियर मिलने वाले हैं। मैनुअल वाले भाइयों की तो बल्ले बल्ले हो गई है, क्योंकि जो मैनुअल गाड़ी चलाता है वो ऑटोमेटिक नहीं चला सकता, जहाँ तक मुझे लगता है, क्योंकि उसको वो फील ही नहीं आएगा गाड़ी में, उसे लगेगा यार मैं स्कूटी ड्राइव कर रहा हूँ। तो उसके अंदर जो है ये ऑप्शन छह गियरों का आ चुका है ऑटोमेटिक में भी और मैनुअल में। और उसके अंदर एक आपको सोने पे सुहागा बात मिलेगी, जो naturally aspirated engine Maruti derived है, वो ऑल व्हील ड्राइव के ऑप्शन के साथ भी आएगा। ये भी एक बढ़िया बात हो गई। तो लगभग 18 से 19 लाख रुपए खर्च करके आपको ऑल व्हील ड्राइव डेढ़ हजार सीसी का इंजन, लगभग 103 बीएचपी की ताकत, बहुत ही अच्छा जिसे कहते हैं ना कॉन्फ़िगरेशन टोयोटा और मारुति दोनों लेके आ रहे हैं। पर कंफ्यूज मत होना, रीबैजिंग अब की बार भी हुई है। पहले बहुत सारे मेरे भाइयों के डाउट थे कि यार ये क्या हो गए, तो दोनों सेपरेट हो गए, हम तो urbancruiser खरीद के फंस गए, यार हम कैसे करेंगे, हमारी गाड़ी तो अभी टोयोटा की है, बैच तो उसका लगा हुआ है, अब ये मारुति बन गई क्या? ऐसा नहीं है, रीबैजिंग अभी भी हुई है, बट इसमें से इस, इस लीग में से ब्रेजा को आउट कर दिया गया और ब्रेजा को एक सेपरेट एंटिटी बना दिया गया है। बहुत सारे मेरे भाइयों को ब्रेजा पसंद भी आई होगी, नहीं भी आई होगी, वो एट the end जो है आपका इंडिविजुअल है भाई, आपको पसंद आए वो आपकी मर्जी, ना पसंद आए आपकी मर्जी। वैसे मेरी जो अगर थोड़ी सी राय लोगे तो यार गाड़ी बहुत ज्यादा ओवर क्लैडेड हो गई है, जिसकी वजह से जो टायर्स का साइज है वो है छोटा, गाड़ी बहुत ज्यादा बल्कि सी लगती है साइडों से, उससे गाड़ी के अंदर वो वाली फीलिंग नहीं आ रही। जबकि अगर आप विटारा को देखोगे या फिर हाई राइडर को देखोगे, उसके अंदर वो एसयूवी वाला फीलिंग लेके वो गाड़ी जरूर आएगी। तो उसके लिए वेट करते हैं, let's keep our finger crossed कि मारुति जो है इसको विटारा के नाम से ही लेके आएगी विद इन एक महीने के अंदर अंदर, और आप उसे देख सकते हैं, ले सकते हैं। वो एक अच्छा ऑप्शन है कार परचेज करने के लिए। नीचे आप कमेंट सेक्शन में मेरे भाई बताइएगा कि किस किस को हाई राइडर ज्यादा अच्छी लगी और किस किस को ब्रेजा ज्यादा अच्छी लगी। आपके कमेंट्स का मुझे इंतजार रहेगा। May be in future planning कर सकते हैं हाई राइडर की, हम लोग भी ऑल व्हील ड्राइव वाला ऑप्शन जो है वो ज्यादा अच्छा ऑप्शन होगा। अब वो तो देखते हैं कि मतलब गाड़ी जो है क्या उसकी प्राइसिंग वगैरह भी कुछ निकल के नहीं आई है, तो विदाउट प्राइसिंग तो कोई भी चीज डिसाइड नहीं हो सकती। पहले प्राइस वगैरह आएगा, उसके बाद देखा जाएगा क्या है, कैसा है, कैसी प्रेजेंस है। मैं अभी तक शोरूम देखने नहीं गया हूँ, बाकी यूट्यूब के माध्यम से तो हर कोई देख लेता है, तो उसी तरीके से मैंने भी कुछ देखा है। और गाड़ी मुझे नो डाउट बहुत अच्छी बनाई है लेकिन पहले क्लियर नहीं हो रहा था कि ये प्लेटफॉर्म क्या है। प्लेटफॉर्म वही सी प्लेटफॉर्म है जो कि अपना विटारा ब्रेजा का, ओ सॉरी विटारा का इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म है, उसी के ऊपर वो निर्धारित है। और जो आगे आने वाली है इंडिया के अंदर विटारा, वो भी उसको होगी। तो इस बार बस फर्क यही है कि अब की बार टोयोटा ने पहले लॉन्च कर दिया और मारुति बाद में लॉन्च करेगा। वरना हर बार क्या होता था, बलेनो भी हुई, उससे पहले urbancruiser भी आई, ग्लेंजा भी आई, कुछ मतलब जो Baleno, Glanza, urbancruiser, Brezza, सब में हमेशा पहले मारुति लॉन्च करता था। लेकिन अब की बार क्या है, पहले टोयोटा ने लॉन्च की है, तो टोयोटा ने इस चीज में बाजी मारी है और वो अपना सोर्स इंजन भी लेके आया जो कि फुली हाइब्रिड इंजन है। काफी अच्छी उम्मीदें हैं मेरी टोयोटा से और बहुत ही रिलायबल और ट्रस्टेड ब्रांड है। देखो मैं ऐसे किसी भी चीज को प्रमोट नहीं करता जब तक किसी चीज को अपने आप एनालाइज ना कर लूं। बहुत ज्यादा रिलायबिलिटी है टोयोटा के अंदर, ऐसा मुझे महसूस होता है, क्योंकि इंटरनेशनल जिस बंदे का एक्सप्लोरेशन रहा है, मेरा रहा हुआ है काफी टाइम का, इतनी मात्रा में टोयोटा की गाड़ी देखी ना, पिकअप से लेके और जिनको रफ गाड़ी और लंबे उस पर गाड़ी चलानी है तो वो बंदे जो हैं टोयोटा की गाड़ी इस्तेमाल करते हैं। तो बस इसी नोट के साथ इसी वीडियो को यहीं तक समाप्त करते हैं। इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी, मुझे लगा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है तो अपने भाइयों के लिए लेके आ चुका हूँ। जिस तरीके का आप प्यार मुझे दे रहे हैं, सराहना दे रहे हैं, वो तहे दिल से उसका शुक्रगुजार हूँ। इसी तरह देते रहें ताकि जो है हम लोग आपके लिए ऐसे ही कंटेंट लाते रहें। ऐसे ही जब लाइक आ जाते हैं तो एक इंस्पिरेशन फैक्टर बन जाता है और आपके लिए मोर और मोर रिसर्च करके कंटेंट लाते रहते हैं। तो ऐसी किसी वीडियो में फिर से कल मिलने वाले हैं। Till then bye bye, take care, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। अपना और अपनों का बहुत अच्छे से ख्याल रखिएगा। सभी भाइयों को राम राम।